नवजोट संग सिद्धू की जगस सालों से कॉमेडियन कपिल शर्मा के शो में जज की कुर्सी संभालने वाली अर्चना पूरन सिंग को भला कौन नहीं चांटा कपिल के साथ उनकी बॉंडिंग और हस्ती मचार दर्शकों को काफी पसंद आता है टीवी के बाद अब OTT प्लैटफॉर्म पर ग्रेट इंडियन कपिल शर्मा का सीजन टू शुरू होने वाला है इस बीट शो में अर्चना पूरन सिंग की फीस को लेकर सुर्खिया तेज है उन्होंने खुद इस बात का खुलासा किया है कि वह कपिल शर्मा शो के लिए कितनी रकम चार्ज करती है हर किसी के जहन में ये सवाल आता है कि कपिल शर्मा शो में इतनी बड़ी स्टार कास्ट देखने को मिलती है तो इनको कितनी फीस मिलती होगी इस मामले को लेकर हाली में अर्चना पूरन सिंग ने मेडिया के साथ खुल कर बात की उन्होंने बताया कि मुझसे जादा डबल फीस तो शो के अन्य लोग ले जाते हैं लेकिन मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि वो लोग मेहनत करते हैं उनका हग बनता है मुझे हसने के लिए पैसे मिलते हैं मैं उससे खुश हूँ इस तरह से अर्चना पूरन सिंग ने कपल शर्मा शो में अपनी फीस को लेकर प्रतिक्रिया दी है हलाके इस दोरान उन्होंने मिलने वाली रकम की आकड़ी का जिक्र नहीं किया है आपको बता दे कि अर्चना पूरन सिंग से पूछा गया कि चंदन प्रभाकर सुमोना चक्रवर्ती शो में क्यों नजर नहीं आ रहे हैं सवाल पर अर्चना ने कहा कि इस बारे में आपको नेटफलिक्स या शो के प्रोडियोसर से बात करनी परेगी चंदन और सुमोना कब नजर आएंगे या उन्हें क्यों कास्ट नहीं किया गया है मैं इस बारे में कुछ नहीं जानती आपको बता दे तो चंदन प्रभाकर याने चंदु चाय वाला की कमी शो में खलती है साथी सुमोना की भी कमी शो में दिखती है उनकी फैंस चाहते हैं कि दोनों कपिल के साथ नज़राएं मगर इस सीजन में भी दोनों को कास्ट नहीं किया गया शो के प्रोमो से दोनों गायब हैं इस साल के शुरवात में दे ग्रेट इंडिन कपिल शो का पहला सीजन अब इसका दूसा सीजन भी पूरी तरह से तयार है जिसका ट्रेलर हाल ही में रिलीज हुआ था बजादे एकिस सितंबर से कपिल शर्मा के इस कॉमेडी शो का सीजन टू नेट्फिक्स पर ओनलाइन हर शनिवार रात आठ बजे से शुरू हो जाएगा शो में इस बार एक से बढ़कर एक स्टार्श शिर्कत करेंगे फिल्म इंडस्ट्री के सेलिब्रिटी से लेकर स्पोर्ट्स के खिलाडी तक सभी अपनी मौजूदगी से तहलका मचाएंगे वैसे आप कपिल के शो के लिए कितने बेकरार हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रू बताए और देखते रहे मियो वुल्फ को हमारे चैनलों को सबस्क्राइब ज़रू कर दे साथ ही हमारे फेज़ू पेश को भी लाइक कर दे वीडियो देखने के लिए शुक्रिया